चलब आईए फिर आज देखते हैं, what is appeal, appeal क्या है, हमारे examination में इसकी एहमियत क्या है और इसको हम किस तरह से solve कर सकते हैं, isn't it? appeal may be about donation, help, social activities, awareness about something, etc. I mean to say, इसका मतलब क्या हुआ, कि appeal हो सकती है, काय के बारे में हो सकती है, donation के बारे में हो सकती है, help के बारे में हो सकती है, और social activity या फिर awareness about something, जैसे कि अभी pandemic से बचने के लिए common people ने क्या चाहिए, इस बात की total जान करी उसको नहीं होती है, या फिर symptoms, क्या होते हैं, तो ये तमाम चीजों की जान करी, जब हम महिया कराते हैं किसी को, तो हम क्या कहेंगे उसको, awareness, तरह की appeal हम बनाएंगे, जिससे के लोगों को, लोगों में जब रुपता आ जाएं, और आपको किस तरह से बनाने ही appeal, you should title the appeal appropriately, using the compressed title, it should be meaningful and attractive, I mean to say, क्या क्या the detail होणा जहें है। QVA,ίν स्या जहेंत, Baptist, Serious अचैएं, जिससे होना जाहिए, ज्यादा लंबर होना जो क्या होना जाएं, क्या से फिर्ट जाना झाहिए और क्या होना जाएं, य। नियुनिक्पर होना जाहिए। You should use short sentences to attract attention. Attention कि इसका? readers का attention. मतला, you should use short sentences. Your sentences should be short. Catchy slogan. Slogan यानि नारा जिसका मुर्गु में मुझते आ है, Slogan यानि ऐसी बंदूग नहीं, जा धीर तरह जाके रगती है. क्या मतला पह इसका? के एक तरह का नारा, तो हमारा नारा कैसा रहाना चाहिए ? कैची होना चाहिए और phrases का इस्तेमाल मुम्किन होते हैं करना चाहिए rhymes अगर जमती है तो बढ़न है और picture का इस्तेमाल करना चाहिए अब वो मुम्किन तो नहीं होगा exam में लेकिन फिर भी अगर कर सकते होगा आप तो करना चाहिए picture का सब्सक्राइब करना चाहिए तो यह हमारा फेल बनेंगा ठीक है तो आगे देखते हैं फिर प्रोवाइड एन एड्रेस और सब्सक्राइब करना चाहिए तो आपसे वो कर सकता है तो इस तरह की तमाइब करना चाहिए यह आपकी website है जिस पर बाद में भी अगर कोई contact करना चाहिए तो आपसे वो कर सकता है तो इस तरह की तमाम चीजों पर मबनी जब आप बनाऊंगे तो आपको marks को मिलेगी marks मतलब मात के लिए नहीं सीख रहे हैं हम का के लिए सीख रहे हैं एक skill है जो हमारी life को enhance करेंगी फिर भी आप चाहते हो तो मैं बतायता हूं marking scheme बता देता हूं है presentation of content को मिलते हैं grow marks convincing language बता जो हमको persuade कर दे समझा दे हमको जो point हम deal कर रहे है तो ऐसी अगर हम language लिए साफ और easy and catchy तो उसके लिए हमको एक marks मिलेगा convincing भी होने चाहिए language और inspiring भी होने चाहिए motivational message अगर हम को देते है उस पर भी हमको एक mark दिया जाएगा ऐसे total 4 marks देगा but we should not study for the marks but for the skill skill for the life ठीक है तो आपको question किस तरह का आएगा question आएगा आपको prepare an appeal for contribution migrant workers who have lost their livelihood due to the coet pandemic इस तरह का कोई question आपको हैगा जिसको आपको solve करना होगा तो मतलब आपको एक appeal तयार करनी होगी migrant worker के लिए अब यहां migrant worker के लाओ को कई और भी topic हो सकता है जिसे blood donation हो सकता है tree plantation हो सकता है ऐसे बहुत सारे चीज़ों के लिए हम क्या कर सकते हैं अपील बना सकते हैं चीक है आप उसमें catchy slogan भी हो सकते हैं catch slogan क्या हो सकते हैं जैसे के for example इसके तालुक से अगर हम बात करते हैं migrant worker के तो हम ले सकते हैं share your bread with the needy or contribute toward life a small estate can make a big difference your contribution can change the life of others इस तरह की बात हम कर सकते हैं हमारे श्रुवात में टीक है या आप के essence होना चाहिए appeal का इसका लुक समझे से के हम बात करें migrant worker की बात करें हम तो इस तरह के हम sentences लिखेंगे जैसे के never before was such a forward need to be human अगर इस चुमले का लगभी मानी देखा जाए तो क्या है अब से कब इनसान होने की इतनी शदीद जुरूरत पेश नहीं आई हैं हम सिर्फ इतनी बात इसमें कह रहे हैं लेकिन हम मुद्द क्या उठाना चाहते हैं हम मुद्द उठाना चाहते हैं situation is serious due to covid-9 people need help अब यह आम अलफाज अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो वो impact जो आना चाहिए नहीं आए तो यहां हमने कौन सा अंदाज अपना है हमने बात कही है लेकिन धके छुपे अलफाज में और रही लैंगवेज हमने इस्तेमाल किया है कि वह इससे कबल ऐसी कोई situation नहीं आई कि हमको इतना इंसानियत का सुबूत देना लेकिन इस covid-19 के अंदर हम देख रहे हैं कि वाकि हमको इंसान बनकर इंसान की मदद करने बाकि तमाम यह भाव को बुला देना तो आपकी अपील कैसे होने चाहिए फ्लार यह ने चाहिए आपका हर वर्ड कैची होना चाहिए अट्रैक्टिव होना जिससे के पढ़ने वाला आपकी मदद करने या आपकी प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए तयार कुछा तो हार मकसद क्या है एट्रैट करना और लोगों को अपने साथ जोड़ना ये एक प्राइम मकसद के तेर ही हमारा हर एक जुम्ना बना चाहिए तो इस तरह कि अगर सेंटेंस आप बनाते हैं शॉर्ट अपीलिंग तो आप बटर तरीके से अपने आप अब देखो कि सेंटेंस है कैसे और किस तरह किस इसको लिखा गया कहां पे हाइलाइट किया गया है कहां पे किन बातों को एह्मियत दी गई है कौनसे पॉइंट रेज क जाए हैं इन तवाम बातों पर आपको क्या करना पड़ेगा गवार परना पड़ेगा विदा प्लानेट रिली अंडर अरिफिक इंपक्त ऑफ गोविड-19 एंड इन अविद इन विद गोड़ाइब अब इन नाइन ओके ते आद हम क्या कहना चाहते हैं आपने गवर किया होगा के जो हमने सेंटेज लिखा है भी तो आपनाने रिलिंग अंडर अंडर इंपक्त ऑफ कोविड-19 एंड इन इनिवेटेबल लॉगड़ाउं में हमने कोई सेंटेज नहीं बनाया उनली कीवर्स वहां पे हमने दीए हैं तो इस तरह का हमारा लेंग्विज होना चाहिए इससे फिशार अतन बात होनी चाहिए और असरदार बात होनी चाहिए इस बात का खयाल रखते हैं उने सेंटेज मनाने तो वोस हेक्ट आ माइग्रेंट वरकर्स नौ जॉब नौ फूड नौ शेल्टर और सबसे बुरा इस पैंडेमिक का इस कोविड नैंटीन का जोसार हुआ है वो किस पर हुआ है हम क्या बता रहे हैं माइग्रेंट वोकर्स जो रोजी रूटी की तलाश में गाहों को हम आते हैं सिडिस के अंदर ताके उनका डेली ब्रेड और बटर चल सकते हैं मिंटल से रोजी रूटी के चल सकते हैं उनकी क्या हालग है हम सिर्फ तीन वोड्स को एफेक्टिवी यूज करके यहां उपर बता जिये क्या होता है हमने नो जॉब नो फूड नो शेल्टर मतल सब नहीं जॉग है नहीं खाने को और छद भी हो तो घर का इंतखानाव भी उनके पास तो हालकुप यह प्रॉब्लम्स के हम एक इधिक सेंटेंट बना सकolyteं है हुए कि और सब क्यूश्किय कि ताके catchy, mind उसको catch करे और खुद ही सेंडल बनते है, ठीक है तो हिये, यहीं कि छोटी चीज में तमाम चीज आजानी है, मतलब सागर इन गागर, गागर बुलते हैं छोटे घड़े को बुलते हैं, और सागर तो आपको पता है, समंपर को बुलते हैं, So, shouldn't we the privileged one's land of hell condition, can we have a good appetite, when millions of a parliament are dying of hunger, So, shouldn't we, अब दे तिन याब एक question है, rhetorical question है, जो forceful sentence होता है, इमाँख को पील करता है, So shouldn't be the privileged one, privileged one, बतल जिनको तमाम फैसलिटी मैसर है उन तमाम के लिए इस्तेमाल किया गया, privileged one, lend a helping hand, lend a helping hand, it is a phrase, तो हमने phrase B use किया, यह क्या है, एक effective sentence बना है, एक rhetorical question जिसको हम बते है, तो हम privileged, जो once है, लोग है, people है, तो हमने क्या करना चाहिए, मदद का हाथ बढ़ाना चाहिए, lend a helping hand, क्या हमने नहीं बढ़ाना चाहिए, तो हम तो क्या होगा, अगर हम तो transform करो तो, yes, we should, हमने क्या करना चाहिए, helping hand बढ़ाना चाहिए, can we have a good appetite, हम पी रुगर की खासकते हैं, यह भी rhetorical question है, देखो, can we have a good appetite, when millions of our fellow men are dying with him, जहां पे millions of लाखों की तेदाल में लोग भूके हैं, वहां हम प्रेड भर कर की खा सकते हैं, obviously, हमारे statement दिया होगा, नहीं, नहीं खा सकते, certainly not, यह effectively तंदाल में हम, यह लिख रहे हैं, पढ़ने वाला भी वही चजबात के साथ उसको समझेगा, certainly not, so let's all pull up resources, जितली भी resources आप से जमा करूं, certainly not, so let's all pull up our resources to contribute our share to this yeoman cause, German cause यह नहीं, एक noble work, एक महान काम, अजीम अमल, जैसे के, migrant worker की मदद करना, generate generously in the migrant relief fund, ठीके समझ में आया, तो यह तमाम चीज़े हैं, जो आपको उसमें क्या करना है, पेश करना, okay, और last में हम क्या करेंगे, most important चीज़, हम बता बताएंगे न, we, elite welfare group, have organized a program in the premises of every college in the city, our volunteers will be present to welcome you, you can also use our website given below, क्या करना है हमको, क्या करना है, certainly, donate करना है, कैसे करना है, generously करना है, और कहा करना है, हमारे program के नाम क्या है, migrant relief fund के नाम से हम जमा कर रहे है, तो हमारे group के नाम क्या है, elite welfare group, have organized the program, ऐसे लेन हमने, तो वहाँ पे कहाँ पे हमारा program, हर एक college के premises में, जहाँ पे हमारे volunteers के है, मतलब दोनर को क्या करेंगे, welcome करेंगे, और मजीद इस पर हमने क्या क्या है, हमारा website बनाया है, उस पर भी जाकर लोग क्या कर सकते हैं, मदद दे सकते हैं, help कर सकते हैं, तो उमीद है कि आपको यह समझ आया होगा, कि किस तरह से हमको appeal प्यार करना है, उसका मदद द्वा क्या आँच चाहिए, कि हमारी इस appeal पढ़कर लोग हमसे जुड़े हैं, जिस cause के लिए भी मिलकर रहे हैं, उस cause के लिए लोग हमसे जुड़ जाए, इसके लिए हमको क्या करना है, attractive language लिखना है, catchy language लिखना है, एक short खाका बनाना है, जिसको उनकी रोगनेंगे appeal, example की तोर पे मैं यह दे दिया हूँ, और मजीद आपको इनको मिशिल चाहिए, तो आप से मेरे ब्लॉग पर जाकर आप वहां से बहुत कुछ collect कर सकते हैं, grammatical knowledge हसिल कर सकते हो और इस तरह के और भी बहुत सारे material वहां कर अवेलेबल और आपके मंतजीर हैं कर आप चाहिए, और वहां इस तरफागा आप से पीचिए, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, thank you very much, इस topic के मतलिक जो भी सवाला, जो भी question आपके जहन में आते हैं, मुझे comments में लिक कर भेजिए,